ठंडा याने कोका कोला के चलते हम अपने देश के जो बहुत से लोग पर ये ठंडा थे उन्हें भूल गए हैं आज इंडिया में वापिस कंबूचा पॉपलर है यह बड़ी प्रोबायोटिक ड्रिंक है और इसलिए पॉपलर हुई कि पहले अमेरिका में पॉपलर हुई अब लोगों को यह नहीं पता कि 1970 में भी कंबूचा भारत में पॉपलर थी और घर घर में बनती थी इसको रोटा के जैसा और थटला सिठके जैसा होता है वह इसलिए कि इसके अंदर नाच्र con 이야 इसेटतVER है अब एसेटिक एसेड और झीया उदक्र digestive system और immune system को strong बनाती है अच्छा दूसरी बात ये कि गर आप गूगल करें कंबूचा घर में कैसे बनाएं तो आपको एक आएगा कि पहले आपको स्कोबी चाहिए अब ये एक ब्रांती है स्कोबी नहीं चाहिए आपको आपको चाहिए raw unpasteurized कंबूचा और अगर आपके वस कंबूचा है तो स्कोबी आप खुद बना सकते हैं तो सबसे पहले एक साफ जार ले लें इसे आप पहले साबून से धो लें फिर सिर्के से धो लें और अच्छे से सुखा लें उसके बाद आप इसमें raw unpasteurized कंबूचा डाल लें इसको अब आप कपड़े से ढख दें और एक अंधेरे वाले कमरे में जे आकिसी अल्मारी में जहां पर जो ताप पान है लगबख 23-24 डिग्री सेल्सियस हो और अंधेरा हो वहां पर रख दें उसके बाद जब तीन हफते तक यह जार रखा रहेगा आप इसको देखेंगे इसके उपर एक जिल्ली सी बन चुकी होगी इस जिल्ली को स्कोबी कहते हैं एक बार ही आपका स्कोबी तयार हो गया अब आप कमूचा बनाने के लिए तयार हैं दो लीटर पानी पतीले में लेजिय और उसको उबाल लेजिये उबलते पानी में अब थोड़ी चाय-पत्ति डाल लेजिये और थोड़ी चीनी इसके बाद गैस कर दीजिये और इस पतीले को ठंडा होने रख दीजिये च्छे-ाइठ घंटे में ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा, एक बार ये आप हाथ लगाके पतीले को देख लीजिए क्या वो रूम टेम्परेचर पे आ गया है, इसके बाद आप इसको छान लीजिए उस जार में जिसमें आपका स्कोबी तयार है, उसके बाद आप फि कंबूचा तयार है इस जार से आप कंबूचा आप एक बॉटल में डाल लीजिए और बॉटल को टाइट बंद करके फिर से एक हफते के लिए उसी जगह रख दीजिए जहां आपका जार था और इसके बाद अब आपकी एक कंबूचा तयार है अब आप इन बोतलों को हलका गरम करके भी सकते हैं जब आप इसको हलका गरम करें इसमें थोड़ी सी दाल चीनी डाल दीजिए और इसका टेस्ट आपको लगेगा बिल्कुल एपल साइडर जैसा कि अज़ाए कि अज़ाए